Hello guys, welcome back to my another video. तो गाइस आज को जो है आप लोगों के आर्ट का कुछ रिव्यूज़ होगा। अगर आपके कुछ ड्राइंग्स है जो मैं आपको दिखाऊंगा और उनमें जो भी मतलब कुछ फीडबैक होगा जो कि मुझे ज़रूरी लगेगा देना वो दूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो को लास्ट तक बने रहो और अगर इनमें से आपका कुछ ड्राइंग आता है जिसमें मैं कुछ फीडबैक दूंगा तो थोड़ा सुनो क्या प्रॉब्लम है उसमें और थोड़ा इम्प्रूव करने की कोशिश करो, ठीक है। तो गाइज़ चलो शुरू करते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर सबसे पहला आर्ट है अभिजीत राउत आर्ट्स का, जिसने गाइज़ गुरु रंधावा को ड्रॉ किया है। इन्होंने गुरु रंधावा में ड्रॉ जो किया है इसमें हेयर जो है बिल्कुल हाइपर रियलिस्टिक लग रहा है। एक एक्चुअल जैसे हेयर्स होता है ना फ़ोटो से एक कैमरा से जब लेते हैं तो बिल्कुल उस तरह का लुक है। मतलब हेयर्स में तो मैं वाव वाला फील है, ठीक है। बट गाइज हेयर के कंपैरिजन में इन्होंने जो फेस में शेडिंग की है वो काफ़ी ज़्यादा डल हो जा रहा है और बहुत ज़्यादा वाइट टाइप का हो जा रहा है, जिससे थोड़ा सा अजीब सा फील दे दे रहा है, ठीक है। बाकी अगर हेयर देखो तो रियलिस्टिक टाइप का है, तो मैं ये और आउटलाइन भी बिल्कुल सही है। तो आप एक काम करो, इसको और शेड ऊपर से दो फेस में एंड टी शर्ट में जहाँ भी ज़रूरत है और ज़्यादा, एंड then ये रियलिस्टिक और ज़्यादा लगेगा। तो बाकी ओवरऑल सही है, तो अगर आप करते हो तो करके भेज सकते हो। बाकी नेक्स्ट है गाइज द क्राफ्टेस्टिक, एक लड़की का ड्रॉ किया और एक बच्चा सा है। शेडिंग में इन्होंने क्या किया, मतलब थोड़ा सा ये है प्रॉब्लम है, क्लियरनेस उतनी अच्छी नहीं है और आउटलाइन में भी थोड़ा प्रॉब्लम है और क्लियरनेस और थोड़ा टाइम दे के करो। शेड्स जो है पूरा मतलब उतनी ज़्यादा स्मूथ और क्लियर जो होता है ना वो नहीं है, तो वो इम्प्रूव करो। और फ़ोटो जो भेजते हो थोड़ा मास्किंग टेप हटा के भेजा करो, ठीक है। ओवरऑल इम्प्रूव करते रहो। और तो नेक्स्ट है गाइज भवई जैन आर्ट्स का, और इन्होंने रणवीर सिंह को ड्रॉ किया है और मुझे इसमें जो है आउटलाइन में सम प्रॉब्लम लग रहा है और आउटलाइन कर दिए, बाकी हेयर्स वगैरह बहुत डार्क कर दिए, बट फेस जो है बहुत बिल्कुल वाइट छोड़ दिया। तो फेस में सेट किया करो, अगर हेयर्स डार्क करते हो तो फेस में भी सेट किया करो, अदरवाइज़ वो बहुत ज़्यादा वियर्ड वाला फील दे देता है, ठीक है। नेक्स्ट है गाइज असू आर्टिस्ट। इन्होंने गाइज एक फ्रेम के जैसा बनाया हुआ है, एक गिटार पकड़ा हुआ आदमी फुल साइज़ में। और मुझे जो है आउटलाइन में सम इसमें ये लग रहा है प्रॉब्लम कि थोड़ा और क्लियर होना चाहिए। बाकी लिप वगैरह और लिप भी सही है और शेडिंग में सम प्रॉब्लम है तो वो इम्प्रूव करो। थोड़ा शेडिंग वगैरह जो करते हो उसमें स्मूथ एंड क्लियरेंस होना चाहिए, तो वो चीज़ थोड़ा इम्प्रूव करने की कोशिश करो। नेक्स्ट है गाइस असावी आर्ट्स का है और इन्होंने गाइस एक ड्राइंग बनाया है शायद पोस्टर कलर से।
और
तो इन्होंने क्या किया है, थोड़ा सा जो वाटर है, वाटर का थोड़ा लहर को थोड़ा अजीब सा दिखा दिया है, क्योंकि दूर से जो दिखता है क्षितिज में वो बिल्कुल मिला हुआ स्ट्रेट दिखता है। तो आप एक काम कर सकते हो, उस थोड़ा सा ऊपर में जो है आप लाइन सा, एक सीधी लाइन सा करो ताकि वो पीछे जो है एक पहाड़ सा लगे तो ऑड नहीं लगेगा बिल्कुल सा। और वैसे ऐसे पानी थोड़ा और ऑड लग रहा है, ठीक है। तो गाइस नेक्स्ट ड्राइंग है आर्टिस्ट अंकित अग्रवाल का। तो गाइस इन्होंने जो ड्राइंग बनाया है इनमें से इसका जो बैकग्राउंड है मतलब लाजवाब है, गजब है, क्योंकि जो ब्लैक के साथ इन्होंने ग्रीन को मिक्स किया है ना, मतलब मज़े वाला फील देने वाला है, ठीक है। और इसमें मुझे तक जहाँ जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ, इन्होंने शायद खिड़की बनाया है, खिड़की में पर्दा है, उसके पीछे बिल्ली है और आगे मोमबत्ती है। तो शीशे वाला खिड़की है तो एक खिड़की को एकदम बिल्कुल प्लेन सा दिखा दिया, इतना और ये नहीं होता, कहीं कहीं धब्बा सा पैचेस टाइप का होता है खिड़की में, तो वो थोड़ा सा देने की कोशिश करो ताकि जो खिड़की है वो ज़्यादा थोड़ा और अच्छा लगे। बाकी बैकग्राउंड में जो मिक्स करके कलर दिए वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। नेक्स्ट नेक्स्ट ड्राइंग है गाइज ड्रॉ विथ एक नमन बनाया है जिसमें जो शेडिंग किया है इन्होंने फेस में काफ़ी ज़्यादा स्मूथ किया और जो हाईलाइट छोड़ा है इसमें बिल्कुल चमकने वाला फील दिया है।
ड्राइंग का।
एंड हेयर जो किया है वो भी बहुत अच्छा है, इसमें स्ट्रोक सही से नज़र आ रहे हैं। एंड बाकी कोट वगैरह जो ड्रॉ किए हैं, सेट किए हैं, काफ़ी सुंदर है। और ज़्यादा इम्प्रूव करते रहो और ज़्यादा प्रैक्टिस करो। एंड जो फेसेस में जो सेट करते हो उसमें थोड़ा सा स्ट्रोक भी लगना चाहिए, अदरवाइज़ ये बिल्कुल प्लास्टिक वाला फेस टाइप का लगने लग जाएगा, ठीक है। तो बाकी सब बहुत अच्छा है, तो प्रैक्टिस करते रहो। और नेक्स्ट गाइज नेक्स्ट ड्राइंग है रिया रजनी का, और इन्होंने साड़ी में इन्होंने मैन इस, इसमें जो है डिज़ाइन को दिखाया, तो मुझे डिज़ाइन में ज़्यादा कुछ पता नहीं है, बट जो उन्होंने फेस में ड्रॉ किया, नोज़ में थोड़ा प्रॉब्लम्स है, लिप काफ़ी बड़ा हो गया। बाय the way ये शायद इस तरह का ही ड्राइंग है, लेकिन मैं बस इसमें इतना कह सकता हूँ कि जो डिज़ाइन का एलिमेंट्स है और अच्छे अच्छे यूज़ करो, और, और इसमें लाइंस वगैरह बहुत मैटर करता है, और तो वो चीज़ें बहुत ज़्यादा फोकस करने का चीज़ है, ठीक है।
अब गाइज़ नेक्स्ट जो ड्राइंग है वो है मुस्कान आर्ट्स का सेल्फी पोज को ड्रॉ किया गया है इसमें। और इसमें जो मुझे मेन प्रॉब्लम लगा वो हेयर जो है थोड़ा बहुत ज़्यादा लाइट हो गया और जो बियर्ड पोर्शन किए हैं इनमें जो स्ट्रोक दिए पेंसिल से, इधर से जो आउटलाइन किया वो गलत है, उस तरह नहीं करना, सिर्फ स्ट्रोक देना, इस तरह करके स्ट्रोक दो। और बाकी अगर उस तरह से आप स्ट्रोक दोगे तो बिल्कुल ये ऐसा लगेगा जैसे मतलब चिपकाया हुआ है नकली दाढ़ी को, और तो रियल वाला नहीं लगेगा, तो उस तरह करने की कोशिश करो, ठीक है। तो गाइज नेक्स्ट ड्राइंग है द राकेश पंकज का। इन्होंने गाइज आउटलाइन बहुत अच्छी करी है एंड फेस में शेडिंग बस प्रॉब्लम है, फेस में शेडिंग और हेयर में भी शेडिंग, टी शर्ट में भी थोड़ा स्मूथ होना चाहिए। आ, बाकी ओवरऑल अगर आउटलाइन की बात करो तो बहुत अच्छी है। एंड गाइज तो गाइज नेक्स्ट जो ड्राइंग है वो दर्शन आर्टिस्ट्री का। इन्होंने पोस्टर कलर का जो डब्बा था, थोड़ा सा बोतल जो बोल सकते हो, उसको थ्री डी में थोड़ा किया है। एंड पर्सनली मुझे जो है बोतल का जो ढक्कन है उसके नीचे का जो हाइलाइट्स पोर्शन किए हैं उसमें मुझे बहुत अच्छा लगा। और जहाँ तक मुझे लग रहा है इसमें जो लिखे हो premium poster colour camel and all, तो इनमें आपको थोड़ा लिखने में थोड़ा और ज़्यादा टाइम देना चाहिए और ज़्यादा एफर्ट पुट करना चाहिए था। और बाकी जो साइड साइड में जो और ज़्यादा स्ट्रेट होना चाहिए वो उन, उन चीज़ों को थोड़ा फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि अगर अगर थ्री डी में करोगे तो एंड ओवर सेट भी थोड़ा इम्प्रूव करना पड़ेगा। बाकी लुक बहुत अच्छा आ रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट गाइज नेक्स्ट ड्राइंग जो है वो है धीरज कुमार का, और इन्होंने एक दुर्गा माता का ड्राइंग बनाया है, ठीक है। इसमें मेन जो प्रॉब्लम्स है उसमें आउटलाइन में आइज़ को ड्रॉ करने में है, आ, क्योंकि जो आइज़ का जो ये एज और ये एज होता है सीधा होता है, बट इसमें उलट पुलट करके थोड़ा सा कर दिया है, तो उस चीज़ों को फोकस करना पड़ेगा। और बाकी बहुत सारी चीज़ें इसमें इम्प्रूव करने का, ठीक है। तो नेक्स्ट गाइज नेक्स्ट ड्राइंग है वो है क्रिस आर्टिस्ट का, इन्होंने क्रिस ट्रिगर्ड इंसान को ड्रॉ किया है। तो इसमें मैं मैं बता दूँ, अगर आप बिगनर्स हो तो इतने साइज छोटे साइज़ में ड्रॉ मत किया करो, थोड़ा बड़े साइज़ में ड्रॉ किया करो, ठीक है। इसमें अगर छोटे साइज़ में करने से आपको बहुत प्रॉब्लम आएगा और इम्प्रूवमेंट में भी बहुत काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगा। तो अब बड़े साइज़ में करोगे तो आप एक एक चीज़ को अच्छे से ऑब्जर्व कर पाओगे, देखोगे उनमें, नहीं तो अगर छोटे साइज़ में करने से आप मतलब बिल्कुल हल्का हल्का सा कर दोगे ऐसे और हो जाएगा काम। तो उस तरह से आप कुछ कुछ ऑब्जर्वेशन में जोर ही ना डालोगे तो ऑब्जर्वेशन पा। तो गाइज़ नेक्स्ट जो ड्राइंग है वो है अग्निवा चटर्जी का। तो इन्होंने गाइज़ एक ड्रॉ किया है शायद मुझे बिल्कुल पता नहीं है हॉलीवुड का कुछ कैरेक्टर है तो मैं उतना नहीं देखता हूँ हॉलीवुड मूवी। तो इन्हें जो है सेंस तो मिल गया कि शेडिंग का सेंस है, बट इन्होंने जो किया है फेस में वो भी शायद मुझे लगता है चारकोल पेंसिल यूज़ किया है क्या, थोड़ा सा और अच्छे से शेडी होना चाहिए और स्मूथ होना चाहिए और मतलब हाइलाइट्स को तो ऑप्ट किए हो बट शेडिंग में बहुत सारा प्रॉब्लम्स है, तो वो चीज़ प्रैक्टिस करो, ठीक है। और नेक्स्ट जो ड्राइंग है गाइज़ वो है कुश पुरोहित का। तो गाइज़ इन्होंने एक ओल्ड मैन को बनाया, ड्रॉ किया है, सिगर पकड़ा हुआ, आ, तो आउटलाइन सही है और शेडिंग में बहुत प्रॉब्लम है। तो गाइज़ अगर आप बिगनर्स हो तो मैं बता दूं कि अगर बिगनर्स हो तो इस तरह से थोड़ा क्रिटिकल चीज़ों को मत उठाओ ड्रॉ करने के लिए, एकदम सिंपल चीज़ों को उठाओ और उसी को ऐसे शेड को अच्छे से पकड़ो, ऑब्जर्व करो, तब जाके थोड़ा क्रिटिकल चीज़ों को ड्रॉ करना शुरू करो, ठीक है। क्योंकि आपके लाइंस जो है थोड़ा सा टेढ़ा टेढ़ा करके आ जाता है, तो वो चीज़ इम्प्रूव करना पड़ेगा। और नेक्स्ट है गाइज़, तो गाइज़ नेक्स्ट ड्राइंग जो है वो है स्वप्निल प्रतिहारी का। इन्होंने गाइज़ कैनवास में ड्रॉ किया है एक लड़की का और एक्रिलिक कलर से। तो एक्रिलिक कलर से तो टफ तो होता है, बहुत टफ होता है कलर मिक्स करने में, मतलब स्मूथ करने में थोड़ा सा हालत ख़राब हो जाता है, ठीक है। तो वो चीज़ें प्रॉब्लम आता है। अगर बिगनर्स हो तो इतने जल्दी से डायरेक्ट कैनवास में मत पकड़ो, और क्योंकि थोड़ा महंगा आता है। बाकी बैकग्राउंड में थोड़ा सही किए हो एंड प्रैक्टिस करते रहो, मैं बस इतना बोलूँगा क्योंकि एक्रिलिक में इतना जल्दी नहीं हो पाएगा, प्रैक्टिस करो। और नेक्स्ट है गाइज़, नाम नहीं पता है आ, क्योंकि मैंने सर्च किया, मतलब खोजा, नाम मिला ही नहीं सही से, तो और नाम नहीं पता है। इन्होंने एक ड्राइंग बनाया है, अगर आपका है, आप कोई भी देख रहे हो तो आपका है तो कमेंट में ड्रॉप करके बता देना। और तो नेक्स्ट है गाइज़, इन्होंने बैकग्राउंड एक हिरन का ड्रॉ किया है पानी में जो चढ़ रहा है, ठीक है, शाम का सीन है। तो अगर ऑयल पेस्टल से किए हो, ठीक है, तो ऑयल पेस्टल से किए हो, पोस्टर से, पता नहीं जो भी है, अगर पोस्टर से किए हो तो आ, अपने जो वाइट जो ड्रॉ किए हैं ना, वाइट स्टार बनाने के लिए वाइट जो ये किए, उसको थोड़ा स्प्रे करके किया करो, ब्रश से जो है वाइट को लेके स्प्रे करो, थोड़ा अच्छा होगा। इसमें ब्रश का अजीब सा मतलब फील आ रहा है, ठीक है, उसमें बिल्कुल गोल गोल सा स्ट्रोक जाएगा और अच्छे से स्प्रेड होगा, तो ब्रश का यूज़ करो।
नेक्स्ट जो ड्राइंग है गाइज, ये भी नाम नहीं पता, तो आपका है तो अगर कमेंट करके ज़रूर बता देना। बाकी इन्होंने जो है ड्रॉ किया है एक ओल्ड वोमेन का, जिस जो कि मैंने रियलिस्टिक में ड्रॉ किया था, उसी चीज़ को पेंसिल्स में ड्रॉ किए हैं। तो फ़ोटो थोड़ा रियल वाला भेजा करो, थोड़ा फ़िल्टर किए बिना, ताकि मुझे समझने में प्रॉब्लम, मतलब समझने में प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। और इसमें जो है आइज़ हाईलाइट किए हो, सही से सेट किए हो। बाकी जो इधर उधर पोर्शन है कहीं कहीं गलत गलत जगह पर हाईलाइट दे दिए हो तो वो दिक्कत है, एंड आउटलाइन में भी थोड़ा प्रॉब्लम है। बाकी नेक वाला पोर्शन सही किए हो एंड क्लॉथ्स भी शेडिंग कर रहे हो सही से, तो बाकी थोड़ा और इम्प्रूव करने का ज़रूरत है, ठीक है। और तो इम्प्रूव कर लेना। और नेक्स्ट है गाइज रॉयल आर्ट का, इन्होंने एक टाइगर ड्रॉ किया है, तो रॉयल है तो इन्होंने भी एक रॉयल सा कुछ पगड़ी पहना दिया किंग दिखाने के लिए शेर को, ठीक है। और इसमें गाइस बिल्कुल डार्क से कर दिया एंड सेट जो स्केचेस किए हैं, पेंसिल का स्ट्रोक कहीं कहीं सा दिए हैं तो एक अजीब सा फील दे रहा है, ठीक है। आ, पूरा फेस में भी सेट किया करो थोड़ा, ताकि थोड़ा रियलिस्टिक नहीं हो, अगर पूरा रियलिस्टिक ना करो फिर भी एक थोड़ा सा स्मूथ होना चाहिए और उसका स्ट्रोक सब दिखना चाहिए। बीच बीच में कहीं से स्ट्रोक दे देने पर थोड़ा सा अजीब हो जाता है। बाकी ओवरऑल प्रैक्टिस करो और अच्छा आ जाएगा। और नेक्स्ट ड्राइंग है guys, next and last drawing जो है वो है गुलशन कुमार का। तो इन्होंने पेन से ड्रॉ किया है, ठीक है, पेन से ड्रॉ किया है, सेट किया है पेन से ही, फ्री हैंड। तो एक चीज़ मैं बता दूँ गाइस, अगर इस तरह के पेन से ड्रॉ कर रहे हो तो आपको जो स्क्रीन में दिख रहा है ड्राइंग, उस तरह से सेट किया करो पेन, पेन का थोड़ा लाइनिंग जो स्ट्रोक देते हो उस तरह किया करो, नहीं तो अजीब सा घिच पिच हो जाएगा। हमको पता है थोड़ा डिफ़िकल्ट होगा इस तरह करना, पर उस तरह का अगर पेन से करते हो तो उस तरह करो तो काफ़ी मज़ा आएगा देखने में, ठीक है। और ओवरऑल प्रैक्टिस कर रहे हो तो काफ़ी अच्छा बात है, प्रैक्टिस करते रहो। तो गाइज़ इतने सारे आर्ट वर्क देखने के बाद मुझे लग रहा है कि बहुत सारे प्रॉब्लम है जो आप लोग फेस कर रहे हो ड्राइंग में। तो उसे इम्प्रूव करने का एक ही तरीका है, ज़्यादा से ज़्यादा पोर्ट्रेट प्रैक्टिस करो, शेडिंग टेक्निक्स अप्लाई कर करो, और जिसको आपको लगता है कि अच्छा ड्रॉ करता है फिर अच्छा बताता है उसके वीडियोस को फॉलो करो, और इससे आपका ड्राइंग जो है ज़्यादा इम्प्रूव होगा। और मेरा बेसिकली जो है मैं वाटर कलर का ज़्यादा ये हूँ, तो मुझे मैं वाटर कलर से जितना भी रिलेटेड चीज़ है मैं कोशिश करूँगा धीरे धीरे वीडियोस में लाने का। तो आपको अगर इस वीडियो अच्छा लगा हो ये वीडियो तो लाइक कर देना, और चैनल को हो सके तो सब्सक्राइब करके जाना गाइस, क्योंकि अच्छे वीडियोस चाहिए तो। और बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए। बाय।